नमस्कार, मैं अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश की कुछ मुख्य खबरों से। एम्स भोपाल में अब डॉक्टर्स धरने पर बैठे, नर्सिंग स्टाफ से विवाद के बाद मिले नोटिस से हुए नाराज, शुरू की हड़ताल। भोपाल में एम्स में नर्सिंग स्टाफ और डॉक्टरों के बीच विवाद बढ़ता जा रहा है। गुरुवार दोपहर करीब तीन बजे सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर्स ने हड़ताल शुरू कर दी। सभी डॉक्टर्स आईपीडी गेट के सामने धरने पर बैठ गए। सीनियर डॉक्टर एम्स मैनेजमेंट की ओर से मिले नोटिस से नाराज हैं। बता दें कि इससे पहले बुधवार रात एम्स का नर्सिंग स्टाफ धरने पर बैठ गया था। नाराज कर्मचारियों ने डॉक्टर्स पर बदतमीजी का आरोप लगाया। बताया जा रहा है कि मंगलवार दोपहर ऑपरेशन के दौरान डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ के बीच विवाद हुआ था। इसके बाद डॉक्टर की शिकायत पर नर्सिंग स्टाफ को प्रबंधन ने नोटिस दे दिया। इस पर नर्सिंग स्टाफ ने नाराजगी जाहिर की। पंचवेली भगत की कोठी समेत 35 ट्रेनें कैंसिल रहेंगी। बुदनी बरखेड़ी के बीच नॉन इंटरलॉकिंग का काम रेलवे का निर्णय। अगले कुछ दिन तक पंचवेली भगत की कोठी डॉक्टर अंबेडकर नगर नागपुर एक्सप्रेसवे समेत कुल 35 ट्रेनें कैंसिल रहेंगी। वहीं 22 ट्रेनें आंशिक रूप से प्रभावित होंगी। बुदनी बरखेड़ी के बीच तीसरी लाइन के लिए नॉन इंटरलॉकिंग का काम होने के चलते रेलवे ने यह निर्णय लिया है। रेलवे के अनुसार भोपाल मंडल के भोपाल इटारसी रेलखंड पर बुदनी बरखेड़ा यानी घाट सेक्शन के मध्य तीसरी लाइन चालू करने के संबंध में 27 नवंबर से 9 दिसंबर तक यानी कुल 13 दिन तक बुदनी मिर्घाट चौका एवं बरखेड़ा स्टेशनों पर प्री नॉन और नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य किया जाना है। कार्य पूर्ण होने पर गाड़ियों के परिचालन में सुधार होगा। कार्य के दौरान इस ट्रैक पर चल रही कुछ गाड़ियों को निर्धारित तिथियों में प्रारंभिक स्टेशन से निरस्त, आंशिक निरस्त या डाइवर्ट करने का निर्णय लिया गया था। एसएएफ के हेड कांस्टेबल ने की कांस्टेबल बेटे की हत्या, शादी कराने का कहने पर मर्डर, छोटे बेटे और उसके दोस्त से फेंकवाया शव। ग्वालियर में एसएएफ यानी विशेष शस्त्र बल में हेड कांस्टेबल ने एसएएफ में ही पदस्थ कांस्टेबल बेटे की हत्या कर दी। इस वारदात में आरोपी का साथ छोटे बेटे ने भी दिया। बाद में पिता ने छोटे बेटे और उसके दोस्त के साथ मिलकर शव फेंकवा दिया। घटना बुधवार देर रात की है। एसएएफ जवान का शव तेरह बटालियन एसएएफ की बाउंड्री के पास झाड़ियों में मिला। दो किलो गांजा के साथ आरोपी गिरफ्तार, पुलिस को देखकर बाइक मोड़ा, पुलिस ने घेराबंदी कर दबोचा बाइक जब्त। थाना प्रभारी गोरखपुर एमडी नागोतिया ने बताया कि पुराने रेलवे क्रॉसिंग एमजीएम स्कूल के पास वाहन चेकिंग चल रही थी। इसी दौरान एक बाइक सवार चालक तेज रफ्तार से आ रहा था, जो पुलिस को देखकर अचानक रुक गया और भागने का प्रयास करने लगा, जिसे घेराबंदी कर दबोचा गया। वहीं आरोपी से नाम पूछने पर उसने अपना नाम गोरखपुर निवासी पिंटू उर्फ पिंटा गुप्ता, उम्र 29 वर्ष बताया, जिसकी तलाशी ली गई।
सतना एसपी का एक्शन, शिकायत वापसी के लिए शिकायतकर्ता पर दबाव बनाने वाला आरक्षक लाइन अटैच। सीएम हेल्पलाइन पर दर्ज शिकायत वापस लेने के लिए शिकायतकर्ता पर दबाव बनाने वाले आरक्षक पर सतना एसपी ने एक्शन लिया है, उसे थाना से हटा दिया गया है। जानकारी के मुताबिक सतना एसपी आशुतोष गुप्ता ने कोलगवा थाना में तैनात रहे आरक्षक भागवत पांडे को लाइन अटैच कर दिया है। भागवत का एक ऑडियो वायरल हुआ था, जिसमें वह शिकायतकर्ता मोहम्मद शरीफ से फोन पर बात करते सुना जा रहा था। होमगार्ड सैनिक को एसआई ने जड़ा तमाचा, सैनिक बोला मैच देखने पर की अभद्रता, एसआई बोली जांच में सब सामने आएगा। सीधी जिले के रामपुर नैकिन थाने में होमगार्ड सैनिक को महिला एसआई ने थप्पड़ जड़ दिया। सैनिक ने वीडियो जारी कर अपना दर्द बयां किया है। सैनिक का कहना है कि वह थाने के बगल में वर्दी पहने हुए विश्व कप क्रिकेट देख रहा था। उसी दौरान सब इंस्पेक्टर रानू वर्मा वहां पहुंची। उन्होंने सैनिक की कॉलर पकड़कर उसे तमाचा जड़ दिया। इस मामले में शिकायत के बाद रामपुर नैकिन थाना प्रभारी ने होमगार्ड की रवानगी कर दी। इस मामले में एसआई का कहना है कि जो सही हो वो जांच में सामने आ जाएगा। उत्तरकाशी टनल में ड्रिलिंग जारी, अभी 16 मीटर की खुदाई बाकी। अधिकारी बोले कुछ घंटों या कल तक मजदूरों को बाहर निकाल लेंगे। उत्तराखंड के उत्तरकाशी टनल में 12 नवंबर से फंसे 41 मजदूरों को बचाने की कोशिश आखिरी फेज में है। गुरुवार 30 नवंबर को दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर मजदूरों तक पहुंचने के लिए बाकी 18 मीटर की खुदाई शुरू की गई, लेकिन 1.8 मीटर की ड्रिलिंग के बाद मलबे में सरिया आने से खुदाई रोकनी पड़ी। दो एक्सपर्ट की मदद से सरिया काटा गया, जिसके बाद ड्रिलिंग का काम दोबारा शुरू हुआ। इंदौर में फिर हनी ट्रैप, आरोपी महिला का पति भी गिरफ्तार, बिजनेसमैन को सांसद प्रतिनिधि बनकर धमकाता था। इंदौर की लसूड़िया पुलिस ने ब्लैकमेलिंग की आरोपी महिला के आरोपी पति को भी बुधवार देर रात गिरफ्तार कर लिया। उस पर ब्लैकमेलिंग की आरोपी पत्नी का साथ देने और वसूले गए रुपए अपने अकाउंट में ट्रांसफर करने का आरोप है। यह भी बताया गया है कि आरोपी ने कोर्ट में झूठी जानकारी दी थी। आरोपी को बुधवार देर रात ढाई बजे उसके घर पहुंची थी। मशक्कत के बाद आरोपी बाहर आया। गुरुवार को उसे कोर्ट में पेश किया जाएगा। नगर पालिका की पूर्व अध्यक्ष से लूट, बाइक पर सवार होकर आए बदमाश, मंगलसूत्र लूट कर ले गए। सीसीटीवी खंगाल रही पुलिस। ग्वालियर में दूध खरीदकर वापस घर लौट रही नगर पालिका की पूर्व अध्यक्ष से बाइक सवारों ने लूट की वारदात की है। बाइक सवार महिला अध्यक्ष के गले पर झपट्टा मारकर मंगलसूत्र लूट कर ले गए। घटना हजीरा थाना क्षेत्र के सिद्धि विनायक मैरिज गार्डन के पास की। घटना का पता चलते ही पीड़िता ने शोर मचाया। शोर सुनकर लोग इकट्ठा हुए, लेकिन उससे पहले ही बाइक सवार बदमाश अपनी बाइक दौड़ाकर वहां से भाग निकले। घटना का पता चलते ही पुलिस मौके पर पहुंची, जहां जांच पड़ताल के बाद अज्ञात बदमाशों के खिलाफ लूट का मामला दर्ज कर बदमाशों की तलाश में नाकाबंदी कराई, लेकिन बदमाश हाथ नहीं आए हैं। पुलिस अब लुटेरों का पता लगाने के लिए आसपास के सीसीटीवी खंगाल रही है।
राजौरी एनकाउंटर में दो आतंकी ढेर, अब तक पाँच जवान शहीद, एक आतंकी पाकिस्तानी आईईडी एक्सपर्ट और ट्रेंड स्नाइपर था। 28 घंटे से मुठभेड़ जारी। जम्मू कश्मीर के राजौरी में बीते 28 घंटे से आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ जारी है। आज सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया है। गोलीबारी में एक और जवान शहीद हो गए हैं। अब तक कुल पाँच जवान जान गंवा चुके हैं। मारे गए एक आतंकी का नाम कारी है। डिफेंस पीआरओ के मुताबिक कारी पाकिस्तानी नागरिक था। उसे पाक और अफगान मोर्चे पर ट्रेंड किया गया था। दूसरे आतंकी की जानकारी अभी सामने नहीं आई है। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.